नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Raju Sir के नाम से इस यूट्यूब चैनल के अंदर एमसीक्यू वीडियो की इस कड़ी के अंदर एक और नया एमसीक्यू वीडियो हम लेके आए हैं community Health Officer CHO exam के पॉइंट ऑफ व्यू में। और आज का हमारा जो एमसीक्यूज रहेंगे वो डेमोग्राफी के ऊपर रहेंगे। डेमोग्राफी के ऊपर आ, कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो है हम सॉल्व करेंगे विद रैशनल के साथ में। कई सारे एमसीक्यू जो है वो डेमोग्राफी के ऊपर रिपीटेडली एग्जाम्स के अंदर पूछे हुए हैं। ये सारे एमसीक्यू आज हम सॉल्व करने वाले हैं। आप लोगों से गुजारिश, फटाफट से लिंक को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मैक्सिमम लोगों तक तो कनेक्ट कर दीजिए ताकि इस लाइव क्लास का हम सब लोग जो है आ, मजा ले सकें, आराम से कुछ नया सीख सकें। मैक्सिमम लोगों को जब हम कनेक्ट करके पढ़ाई करेंगे तो मैक्सिमम लोग जो है इसका बेनिफिट उठा सके। तो फटाफट से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, मैक्सिमम लोगों को कनेक्ट कर दीजिए ताकि इस एक बेहतरीन जर्नी की तरफ हम चलें। हाफ एन आवर की इस जर्नी में मल्टीपल चीजें आज हम सीखने वाले हैं। डेमोग्राफी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे कई सारे क्वेश्चंस बनेंगे। वन बाय वन हम जो है सिलेबस वाइज टॉपिक लेके आ रहे हैं। लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने जो है वहां पे एपिडेमोलॉजी के बारे में पढ़ा था, अब डेमोग्राफी के बारे में हम पढ़ेंगे। इस तरीके से हर एक टॉपिक को कवर करके हम CHO के एग्जाम तक पहुंचने की पूरी कोशिश करेंगे। तो शुरुआत करते हैं इस बेहतरीन क्लास की। एक बेहतरीन जो है दिन है, बेहतरीन माहौल है और बेहतरीन क्वेश्चंस यहाँ पे आने वाले हैं। तो आप सारे लोग उसका अपने अपने हिसाब से जवाब देते रहिएगा और अपने कंसेप्ट को क्लियर करते रहिएगा। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, in which stage of the demographic cycle in India currently, है ना। डेमोग्राफिक साइकिल के अंदर इंडिया जो है वो करंटली किस स्टेट के अंदर है, कौन सी स्टेज के अंदर है इंडिया डेमोग्राफिक साइकिल के अंदर करंटली? डेमोग्राफिक साइकिल में इंडिया कौन सी स्टेज के अंदर है? फर्स्ट ऑप्शन है high stationary, early expanding, late expanding, low stationary. सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात, डेमोग्राफिक साइकिल क्या होता है? तो डेमोग्राफिक साइकिल जो है वो closely related to the socio economic progress of a country. What is demographic cycle? It's socio economic, socio economic progress, socio economic progress. Demographic cycle जो है वो किसी भी कंट्री का सोशियो इकोनॉमिक प्रोग्रेस है। किसी कंट्री का सोशियो इकोनॉमिक प्रोग्रेस जो है वो डेमोग्राफिक साइकिल कहलाता है।
ये डेमोग्राफिक जो साइकिल होता है इसमें पांच स्टेज होती है, पांच स्टेज होती है। एक होती है स्टेज वन, एक होती है स्टेज टू, एक होती है स्टेज थ्री, एक होती है स्टेज फोर और एक होती है स्टेज फाइव। डेमोग्राफिक साइकिल के अंदर पांच स्टेज होती है, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर कुछ लोगों ने ठीक दिया है, बाकी मैक्सिमम लोगों ने गलत जवाब भी दिया है। तो पांच स्टेज होती है डेमोग्राफिक साइकिल के अंदर। इन पांच स्टेज में स्टेज वन जो होती है उसका नाम होता है हाई स्टेशनरी, जो यहाँ ए ऑप्शन में लिखा हुआ है, ये स्टेज वन है। स्टेज टू का नाम होता है अर्ली एक्सपांडिंग, जो ऑप्शन बी के अंदर लिखा हुआ है। स्टेज थ्री का नाम होता है लेट एक्सपांडिंग, जो ऑप्शन सी में लिखा हुआ है। स्टेज फोर का नाम होता है लो स्टेशनरी, जो ऑप्शन फोर में लिखा हुआ है। और स्टेज फाइव का नाम होता है डिक्लाइनिंग। क्या होता है? डिक्लाइनिंग। तो डिक्लाइनिंग जो होता है वो स्टेज फाइव का नाम होता है डिक्लाइनिंग। तो ये पांच स्टेज होती है डेमोग्राफिक साइकिल के अंदर। इन पांच स्टेज के जो पैरामीटर होते हैं इनमें दो इनके पैरामीटर होते हैं बेसिकली, है ना। बेसिकली इनके दो पैरामीटर जो है वो इंपॉर्टेंट रहते हैं। दो पैरामीटर कौन कौन से होते हैं? तो एक पैरामीटर जो होता है यहाँ पे, है ना, एक पैरामीटर जो ये होता है यहाँ पे, उस एक पैरामीटर को आ, हम नाम देते हैं क्रूड बर्थ रेट सीबीआर, और एक पैरामीटर होता है CDR, crude crude death rate. एक पैरामीटर होता है क्रूड बर्थ रेट। क्या होता है crude birth rate? Annual number of live birth per 1000 mid year population. 1000 की पॉपुलेशन में, मिड ईयर पॉपुलेशन में annual number of live birth crude birth rate कहलाता है। और क्या होता है क्रूड डेथ रेट? तो annual number of death per 1000 population, 1000 के पीपल पे, 1000 के लोगों पे 1000 डेथ को हम क्रूड डेथ रेट कहते हैं। और 1000 की मिड ईयर पॉपुलेशन पे लाइव बर्थ को क्रूड बर्थ रेट। तो क्रूड बर्थ रेट जो होते हैं वो लाइव बर्थ होते हैं 1000 मिड ईयर पॉपुलेशन, और क्रूड डेथ रेट जो होती है वो डेथ रेट होती है 1000 पीपल के ऊपर। तो ये है 1000 पीपल के ऊपर, ये 1000 mid year population, birth rate और डेथ रेट। अब हाई स्टेशनरी जो स्टेज वन है, इसके दो पैरामीटर हो गए डेमोग्राफिक साइकिल के, क्रूड बर्थ रेट और crude death rate. In high stationary जो फर्स्ट फेज होती है उसके अंदर हाई स्टेशनरी लिखा हुआ तो दोनों ही हाई हाई होती है, मतलब बर्थ रेट भी हाई होती है और डेथ रेट भी हाई होती है। इसको हाई स्टेशनरी फेज कहते हैं डेमोग्राफिक साइकिल की। अर्ली एक्सपांडिंग फेज जो होती है उसमें बर्थ रेट हाई होती है, बर्थ रेट तो क्या होती है, हाई होती है, और डेथ रेट जो होती है वो स्टार्ट होती है डिक्लाइनिंग, ये स्टार्ट हो जाती है और क्या स्टार्ट हो जाती है, डिक्लाइनिंग, डिक्लाइन होना स्टार्ट हो जाती है। तो ये स्टार्ट हो जाती है डिक्लाइनिंग, ये फेज टू के अंदर होता है। फेज थ्री जो होता है जिसको हमने लेट एक्सपांडिंग बोला, लेट एक्सपांडिंग जो है उसके अंदर बर्थ रेट जो होती है वो स्टार्ट होती है डिक्लाइनिंग, ये तो स्टार्ट होती है डिक्लाइनिंग।
और डेथ रेट जो होती है वो कंटिन्यू डिक्लाइनिंग है, डेथ रेट कंटिन्यू डिक्लाइनिंग है। बर्थ रेट स्टार्ट हुई डिक्लाइनिंग और डेथ रेट कंटिन्यू डिक्लाइनिंग है। ये स्टेज थ्री, फेज थ्री और लेट एक्सपांडिंग है। फेज फोर या लो स्टेशनरी जो होता है इसके अंदर दोनों ही चीजें, लो लिखा हुआ है, जैसे यहाँ हाई लिखा हुआ था तब दोनों ही चीजें हाई थी, या लो लिखा हुआ है तो दोनों ही चीजें, बर्थ रेट भी लो होती है, डेथ रेट भी लो होती है, दोनों ही चीजें लो है। अर्ली एक्सपांडिंग में क्या था, बर्थ रेट हाई थी और डेथ रेट स्टार्ट हुई डिक्लाइनिंग। लेट एक्सपांडिंग में क्या था, बर्थ रेट स्टार्ट हुई डिक्लाइनिंग और डेथ रेट कंटिन्यू डिक्लाइनिंग है। और फिफ्थ नंबर जो है डिक्लाइनिंग जो लिखा हुआ है, डिक्लाइनिंग के अंदर जो क्रूड डेथ रेट होती है वो हमेशा ज्यादा होती है क्रूड बर्थ रेट से। क्रूड डेथ रेट जो होती है वो ज्यादा होती है क्रूड बर्थ रेट से। ये डिक्लाइनिंग या फिफ्थ फेज के अंदर काउंट होता है। तो आपको डेमोग्राफिक साइकिल का याद रखना है। Demographic cycle socio economic progress of country को इंडिकेट करता है। डेमोग्राफिक साइकिल जो होता है उसमें पांच स्टेज होती है, स्टेज वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, ये पांच स्टेज होती है डेमोग्राफिक साइकिल में। और इन पांच स्टेज के अंदर पांच फेजेज होती है। ये फेजेज के नाम है, ये फेजेज के नाम है high stationary, early expanding, late expanding, low stationary और डिक्लाइनिंग। और जो स्टेज वन है उसमें इसके पैरामीटर जो होते हैं वो बर्थ रेट और डेथ रेट होते हैं। बर्थ रेट 1000 मिड ईयर पॉपुलेशन को इंडिकेट करता है टोटल लाइव बर्थ, और डेथ रेट जो होती है वो 1000 पॉपुलेशन पे टोटल डेथ को इंडिकेट करता है। अब जो स्टेज वन है इसको हाई स्टेशनरी बोला, इसमें दोनों ही चीजें हाई होती है। स्टेज टू को अर्ली एक्सपांडिंग बोला, इसमें बर्थ रेट हाई होती है, डेथ रेट स्टार्ट होती है डिक्लाइनिंग। स्टेज थ्री जिसको लेट एक्सपांडिंग बोला, इसमें स्टार्ट हो जाती है डिक्लाइनिंग बर्थ रेट और कंटिन्यू डिक्लाइन होती है डेथ रेट। और स्टेज फोर जिसको हमने लो स्टेशनरी बोला, उसमें दोनों ही चीजें लो होती है, बर्थ रेट और डेथ रेट। और स्टेज फाइव जिसको हमने डिक्लाइनिंग बोला, उसमें डेथ रेट ज्यादा होती है बर्थ रेट से। ये सिंपल सा याद रखना है डेमोग्राफिक साइकिल को, क्योंकि सवाल यहीं से बनेगा। अब हमें यह पूछा गया था कि कौन सी स्टेज डेमोग्राफिक साइकिल की इंडिया में करंटली चल रही है, और इसका जवाब कई लोगों ने सही भी दिया है और अब आप समझ भी गए होंगे। सो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा कि डेमोग्राफिक साइकिल करंटली इंडिया के अंदर कौन सा चल रहा है, वो है स्टेज थर्ड, और इसको बोलते हैं लेट एक्सपांडिंग। इसको क्या बोलते हैं? लेट एक्सपांडिंग। और लेट एक्सपांडिंग के अंदर क्या आता है? लेट एक्सपांडिंग के अंदर क्या आता है? लेट एक्सपांडिंग के अंदर स्टार्ट हो गया, लेट एक्सपांडिंग जो चल रहा है वो है स्टेज थर्ड लेट एक्सपांडिंग, जिसमें बर्थ रेट स्टार्ट हो गया डिक्लाइनिंग और डेथ रेट जो है वो कंटिन्यू डिक्लाइन हो रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है demographic process does not include. Demographic process के अंदर कौन सी चीज इंक्लूड नहीं होती है डेमोग्राफिक प्रोसेस में? फर्टिलिटी, मॉर्बिडिटी, मोर्टेलिटी और सोशल मोबिलिटी। डेमोग्राफिक जो प्रोसेस होता है, जो पॉपुलेशन के अंदर कंटिन्यूअसली वर्क करता है, उसके पांच प्रोसेस होते हैं। और ये डेमोग्राफिक प्रोसेस क्या करता है, किसी भी पॉपुलेशन की साइज, कंपोजिशन और डिस्ट्रीब्यूशन को डिटरमाइन करता है। डेमोग्राफिक प्रोसेस जो होता है वो किसी भी पॉपुलेशन की साइज, कंपोजिशन और डिस्ट्रीब्यूशन, इस चीजों को जो है डिटरमाइन करता है और ये कंटिन्यूअसली पॉपुलेशन के अंदर काम करता है विद फाइव प्रोसेस। इसके प्रोसेस पूछा है यहाँ पे और कौन सा प्रोसेस नहीं होता ये पूछा, तो उसके पांच प्रोसेस होते हैं। याद रखना बड़ा आसान है। एफ ट्रिपल एम एस इसको लिखते हैं, इसको शॉर्ट से लिखते हैं एफ ट्रिपल एम एस। ये डेमोग्राफिक जो है आपका प्रोसेस होते हैं। पांच इसके प्रोसेस है, प्रोसेस के अंदर पांच चीजें होती है। एफ ट्रिपल एम एस लिखते हैं। एफ का मतलब सिंपली यहाँ पे फर्टिलिटी से है। एफ का मतलब किससे है? फर्टिलिटी से। एम का मतलब यहाँ पे है मैरिज से। एम का मतलब फर्स्ट एम जो है इसका मतलब है मैरिज। सेकंड एम का मतलब होता है मोर्टेलिटी। सेकंड एम का क्या मतलब होता है? मोर्टेलिटी। थर्ड एम का क्या मतलब होता है? माइग्रेशन, माइग्रेशन। और एस का मतलब क्या होता है? Social mobility. और ये पांच प्रोसेस जानने के बाद में शायद आपको कोई कठिनाई नहीं हो इस सवाल का जवाब देने में। अगर आपको ये पांच प्रोसेस पता है तो आप इस सवाल का जवाब दे सकते हैं कि साहब there is five process in the case of demographic process. पांच प्रोसेस होते हैं डेमोग्राफिक प्रोसेस में, फर्टिलिटी, मैरिज, मोर्टेलिटी, माइग्रेशन और सोशल मोबिलिटी। अब देखिएगा ए ऑप्शन में है फर्टिलिटी, तो ये तो है। एक लिखा हुआ है मॉर्बिडिटी, तो ये नहीं है। एक मोर्टेलिटी ये भी है, सोशल मोबिलिटी ये भी है, तो कौन सा नहीं है? मॉर्बिडिटी। और हमें सवाल ने क्या पूछा है कि कौन सा नहीं है। So the correct answer is B. क्या बनेगा यहाँ पे सही जवाब? बी बनेगा। मॉर्बिडिटी डेमोग्राफिक प्रोसेस के अंदर इंक्लूड नहीं होता है। इसके अलावा बाकी सारी चीजें डेमोग्राफिक प्रोसेस के अंदर आती है। वहां पे फर्टिलिटी वहां पे आएगा, वहां पे मोर्टेलिटी आएगा और वहां पे सोशल मोबिलिटी आएगा, लेकिन मॉर्बिडिटी डेमोग्राफिक प्रोसेस के अंदर नहीं इंक्लूड होता है, नहीं आता है। In a demographic cycle low stationary phase, अभी हमने फेज के बारे में पढ़ा, low stationary phase correspond to which stage, कौन सी स्टेज के करस्पॉन्ड है low stationary phase? First, second, third, fourth.
अभी हमने पढ़ा है, आप लोग भूल गए हैं, वापस देखने की जरूरत पड़ रही है। इसका मतलब आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड जोड़ा गड़बड़ है। प्रेजेंस ऑफ माइंड रखें, जो चीज एक बार पढ़ ली जाए ना उसको छाप छप छप जाना चाहिए वो दिमाग के अंदर। दिमाग में खुटी होती है उसके अंदर टिंगवा दो उस चीज को, एक ही बार में चीज क्लियर करते हुए आगे बढ़ो, तब आपको चीजें ज्यादा अच्छे से क्लियर होगी, है ना। तो चीजों को याद रखना जरूरी होता है। बहुत बढ़िया, कई लोगों ने वास्तव में याद भी रखा है और सही जवाब भी दे रहे हैं, लेकिन कई लोगों को जो है सही जवाब नहीं आ रहे, उनको पीछे देखना पड़ रहा है कि अरे लो स्टेशनरी अभी बताया तो था वो कहाँ है। प्रॉब्लम क्या है कि हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं और हमारा दिमाग कहीं और ही चलता है, और भी बहुत सारी चीजें हम पढ़ते पढ़ते सोचते रहते हैं, पता नहीं देश का क्या होगा ना, कोरोना कब जाएगा, मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, सर पढ़ा रहे हैं ये सही है कि नहीं है, मतलब इस तरीके के कई अनिश्चित चीजें हमारे माइंड में चलती है, है कि नहीं है। तो अनिश्चित चीजें ना रखें, जो पढ़ाया जा रहा है उस पर विश्वास करिएगा, है ना। कल के एक क्वेश्चन के अंदर वहां पे मीजल्स में आइसोलेशन कौन से प्रिवेंशन में आता है, तो कई सारे लोगों ने अपने अपने तरीके से मत दिए, कई विद्वानों के ऐसे मत थे कि सर को तो पता ही नहीं है, इनको आता नहीं है, फलाना ढिकाना, मतलब कई सारे। ये हिंदुस्तान के अंदर बोलने की आजादी है, ये बात तो ठीक है, लेकिन कम से कम विश्वास नाम की चीज भी तो होती है धरती के ऊपर। अगर कोई आदमी किसी क्वेश्चन को और उनके ऑप्शन के साथ में अगर जवाब को बता रहा है ना, तो उस बताने वाले जवाब के अंदर कई सारी चीजें इंक्लूड करके बाद में वो बोलता है, ऐसे ही नहीं जवाब देते हैं। तो विश्वास नाम की भी चीज होती है, अगर उसको आंसर बताया जा रहा है तो विश्वास करिएगा कि वही आंसर है और उसके रैशनल को समझने की कोशिश करिएगा। ऐसे नहीं होता है कभी भी कि हम कुछ भी बता देंगे और आपको वहां पे गलत बताया जाएगा। अगर कोई चीज गलत होगी तो उसको रैशनलाइज किया जाएगा। तो विश्वास करके पढ़िएगा तो आपको शायद ज्यादा अचीवमेंट होगा। बाकी कोई फर्क नहीं पड़ता इससे कि आप लोगों ने क्या कमेंट किया या क्या नहीं किया, लेकिन विश्वास की अगर कमी रहेगी तो आपका सिलेक्शन आपसे दूर हो जाएगा। हम जो ये सारी मेहनत कर रहे हैं वो एक ही टारगेट है कि आपका सिलेक्शन आराम से हो जाए, आपको हर वो डाटा प्रोवाइड किया जाए जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में इंपॉर्टेंट है। ये स्मार्ट स्टडी का जो डाटा आपको प्रोवाइड किया जा रहा है ये सिर्फ सिलेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू के अंदर है, और अगर आप इस तरीके से अविश्वास दिखाएंगे तो सिलेक्शन थोड़ा दूर हो जाता है, है कि नहीं है। कोई बात नहीं, भगवान आप सबका भला करे, लेकिन सिलेक्शन के लिए पढ़े, विश्वास के साथ में पढ़े, चीजों को क्लियर करते हुए पढ़े। कहीं भी आपको परेशानी हो रही है उसको 10 जगह सर्च करके समझने की कोशिश करें, पूछे, लेकिन अविश्वास अपने अंदर पैदा ना करें, क्योंकि अविश्वास आपको कमजोर बनाता है, है ना, आपको अनिश्चित बनाता है और आपको सिलेक्शन से दूर ले जाता है। सवाल ने पूछा है लो स्टेशनरी फेज किसके करस्पॉन्ड है, तो हमने यहाँ पे 5 फेजेज पढ़ी थी और जो फर्स्ट फेज थी, है ना, यहाँ पे फर्स्ट फेज थी वो हाई स्टेशनरी थी। फर्स्ट फेज थी उसको हमने क्या बोला, हाई स्टेशनरी, तो ये तो नहीं है। सेकंड फेज जो थी उसको हमने अर्ली एक्सपांडिंग बोला, क्या बोला, अर्ली एक्सपांडिंग।
तो सेकंड फ़ेज़ जो होती है वो अर्ली एक्सपांडिंग की होता है, तो ये भी नहीं है। थर्ड फ़ेज़ जो होती है उसको हमने बोला लेट एक्सपांडिंग, क्या बोला? लेट एक्सपांडिंग। तो फ़र्स्ट स्टेज हाई स्टेशनरी था और सेकंड स्टेज जो है वो अर्ली एक्सपांडिंग था और थर्ड स्टेज जो है वो लेट एक्सपांडिंग था। तो इसका मतलब ये तीनों तो हो गई नहीं, ना तो ए है ना बी है ना सी है, और डी है फोर्थ, और फोर्थ स्टेज को हमने बोला लो स्टेशनरी। और सवाल ने यही पूछा था कि लो स्टेशनरी जो है कौन सी स्टेज से, लो स्टेशनरी फ़ेज़ जो है वो कौन सी स्टेज से संबंधित है। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? फोर्थ। बिल्कुल कई लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया, करेक्ट आंसर है फोर। और इसको हमने क्या बोला? लो स्टेशनरी, लो स्टेशनरी। ये लो स्टेशनरी जो है वो डेमोग्राफिक साइकिल की फ़ेज़ है और वो फोर्थ स्टेज से संबंधित है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा? D, D is the correct one. Crude birth rate, crude birth rate यहाँ पे दिया हुआ है, is a simplest measure of fertility because it includes. Crude birth rate जो है वो एक सिंपलेस्ट मेजर है फर्टिलिटी का, क्योंकि इसके अंदर इंक्लूड होता है। तो यहाँ पे सवाल ने पूछा है क्या इंक्लूड होता है इसके अंदर, ऐसी क्या चीज इंक्लूड होती है। फर्स्ट है टोटल पॉपुलेशन इंक्लूड होती है, सेकंड वन है मिड ईयर पॉपुलेशन इंक्लूड होती है, थर्ड वन है लाइव बर्थ ओनली आते हैं, फोर्थ है प्री टर्म बर्थ आते हैं। तो क्रूड बर्थ रेट की डेफिनेशन अभी हमने बताई, हम उस टर्म को मैंने वहां पे प्रूव किया कि क्रूड बर्थ रेट का मतलब क्या होता है। क्रूड बर्थ रेट का मतलब हमने क्या बोला था, टोटल लाइव बर्थ, क्या बोला हमने, total annual number of live birth है ना, annual number of live birth, number of live birth, annual number of live birth, और इसको कंपैरिजन किससे किया था, पर 1000 mid year population, 1000 mid year population, ये हमने लिखा था। Number of live birth पर 1000 मिड ईयर पॉपुलेशन। सवाल नहीं पूछा simplest measure of fertility because it, इसके अंदर क्या चीज इंक्लूड होती है, क्रूड बर्थ रेट में क्या चीज इंक्लूड होती है। तो टोटल पॉपुलेशन से हम इसको काउंट करते हैं क्या, तो जवाब है गलत है। टोटल पॉपुलेशन से आ, हम किसको काउंट करते हैं, क्रूड डेथ रेट को, है ना। टोटल 1000 जो पीपल होते हैं 1000 पीपल से काउंट करते हैं, तो ये गलत है। लाइव बर्थ ओनली या प्री टर्म बर्थ, यहाँ पे हमने नाम ही नहीं, हमने बोला number of live birth पर 1000 मिड ईयर पॉपुलेशन। तो हम इसको किससे काउंट करते हैं, मिड ईयर पॉपुलेशन से। किससे करते हैं, मिड ईयर पॉपुलेशन से, है ना। Crude birth rate simplest measure है फर्टिलिटी का, क्योंकि इसके अंदर क्या चीज इंक्लूड होती है, मिड ईयर पॉपुलेशन। इसके अंदर क्या इंक्लूड होती है, mid year population. Mid year population के इंक्लूड होने के कारण ये जो है सिंपलेस्ट इंडिकेटर है फर्टिलिटी का। कैसा इंडिकेटर है, ओनली सिंपलेस्ट मेजर्स है, सिंपलेस्ट मेजर है। सिंपलेस्ट मतलब कोई स्पेसिफिक नहीं है, ये सिंपलेस्ट है, क्योंकि इसके अंदर जो है आ, क्या चीज इंक्लूड है, मिड ईयर पॉपुलेशन, जो कि एक्सपो कभी भी एक्सपोज नहीं करती है चाइल्ड बियरिंग एज को, इसलिए इसको ट्रू आइडिया ऑफ फर्टिलिटी का नहीं होता है, इसलिए इसको simplest measure of fertility count किया। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे बनेगा B, that is mid year population, crude birth rate.
Denominator of crude birth rate, बहुत सिंपल आंसर हो गया है ना। डिनोमिनेटर क्या होता है? क्रूड बर्थ रेट का डिनोमिनेटर। आप बिना ऑप्शन के सही जवाब दे सकते हो क्योंकि आपने सवाल को अच्छे से पढ़ लिया है। क्रूड बर्थ रेट का डिनोमिनेटर यहाँ पे पूछा है। ऑप्शन है mid year population, number of live children, number of death children, total number of crude birth. Which is the correct one? क्या होता है डिनोमिनेटर और किसका डिनोमिनेटर यहाँ पे पूछा है आपको? बर्थ रेट का, क्रूड बर्थ रेट का डिनोमिनेटर। देखिएगा जितने भी ये डाटा जो होते हैं इसमें डिनोमिनेटर एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, और डिनोमिनेटर वो होता है कि कौन सी चीज इसको डिनोट करती है, है ना, किस चीज को डिनोट करके इसको निकाला जाता है, इसको डिनोमिनेटर कहते हैं, है ना। तो यहाँ पे जो क्रूड बर्थ रेट का डिनोमिनेटर है वो अभी हमने पढ़ा कि total annual number of live birth in 1000 mid year population. तो बिल्कुल सही जवाब है कई सारे लोगों का। नंबर ऑफ लाइव चिल्ड्रन नहीं होगा, मिड ईयर पॉपुलेशन। डिनोमिनेटर कौन सा होता है जो डिनोमिनेट करता है कि भाई कितने से इसको कंपेयर किया है। तो हमने 1000 मिड ईयर पॉपुलेशन से इसको डिनोट किया है। तो यहाँ पे डिनोमिनेटर जो क्रूड बर्थ रेट का सीबीआर का रहेगा डिनोमिनेटर वो ए है, मिड ईयर पॉपुलेशन। मैक्सिमम लोगों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया, बहुत ही बढ़िया, एक्सीलेंट जवाब आप सब लोगों के, बहुत ही शानदार तरीके से आपने जवाब दिया है। मिड ईयर पॉपुलेशन बिल्कुल करेक्ट आंसर है इसका। नेक्स्ट है which state in India has the lowest female and male sex ratio. Lowest female और मेल सेक्स रेशियो कौन से स्टेट के अंदर है? बिना ऑप्शन के भी शायद आप जवाब दे देंगे। वेरी गुड, मैक्सिमम लोगों ने जवाब सही दिया है। फटाफट से जवाब पुट करिए बिना ऑप्शन के, क्या जवाब होना चाहिए? लोवेस्ट फीमेल और मेल रेशियो कौन से स्टेट का है इंडिया के अंदर? लोवेस्ट फीमेल और मेल रेशियो कौन से स्टेट के अंदर है? फटाफट से जवाब लिखिएगा। लोवेस्ट फीमेल और मेल रेशियो केरला, हरियाणा, तमिलनाडु, हिमाचल। बहुत बढ़िया, मैक्सिमम लोगों ने सही जवाब लिखा है, बिल्कुल सही जवाब है, बहुत ही बढ़िया। देखिएगा हाईएस्ट सेक्स रेशियो जो होता है वो केरला के अंदर है। हमें हाईएस्ट नहीं पूछा, हमें तो क्या पूछा, लोवेस्ट। लेकिन हाईएस्ट किसके अंदर है? हाईएस्ट जो है वो किसके अंदर है? केरला के अंदर है। और कितना है सेक्स रेशियो? 1084। कितना है? 1084। हाईएस्ट सेक्स रेशियो जो है, ये सेंसस 2011 के सेंसस से हम बता रहे हैं, केरला के अंदर है 1084। और सबसे लोवेस्ट सेक्स रेशियो जो है वो किसमें है? हरियाणा के अंदर है। बहुत ही बढ़िया, मैक्सिमम लोगों ने सही जवाब दिया था। लोवेस्ट किसमें है? हरियाणा में। अकॉर्डिंग टू द 2011 सेंसस 877 ये है सेक्स रेशियो हरियाणा का। लोवेस्ट हरियाणा का है, कितना है? 877। हाईएस्ट किसका है? केरला का, और कितना है? 1084। हाईएस्ट और लोवेस्ट, ये सेक्स रेशियो से संबंधित सवाल बनता है। हाईएस्ट किसका होता है, लोवेस्ट किसका होता है। और हाईएस्ट सेक्स रेशियो वाला स्टेट है ये तो, है ना। अगर आपको पूछ ले कि हाईएस्ट सेक्स रेशियो वाला डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, तो हाईएस्ट सेक्स रेशियो वाला डिस्ट्रिक्ट है आ, मेहे, M A H E, Mahe, ये पांडुचेरी के अंदर है। और पांडु, पांडुचेरी जो होता है वो एक, अ, यूनाइ-, यूनाइटेड टेरिटरी है, है ना। और वहां का सेक्स रेशियो जो है वो 1176 है। ये डिस्ट्रिक्ट है, ये क्या है, मेहे एक डिस्ट्रिक्ट है पांडुचेरी स्टेट का, और इसका सबसे हाईएस्ट सेक्स रेशियो है 1176, है ना। ये डिस्ट्रिक्ट। और डिस्ट्रिक्ट वाइज लोवेस्ट जो है वो किसका है, दमन का। दमन एंड दीव जो होता है, दमन एंड दीव, दमन एंड दीव, तो दमन जो है वो एक डिस्ट्रिक्ट है और उसका है सबसे कम 533। ये है डिस्ट्रिक्ट। पहले हमने स्टेट, स्टेट का पढ़ा, ये डिस्ट्रिक्ट कहलाते हैं, है ना। मेहे और दमन, मेहे है पौंडुचेरी में, पौंडुचेरी यूनियन टेरिटरी है। अगर आपको वही पूछे कि highest, uh, sex ratio in a union territory तो पौंडुचेरी होगा, और उसमें भी डिस्ट्रिक्ट का पूछे तो मेहे होगा। और अगर आपको पूछे lowest sex ratio in union territory तो दमन एंड दीव, और उसमें डिस्ट्रिक्ट पूछ ले तो दमन, जिसका है 533। तो यूनियन टेरिटरी का अलग चलता है, Pondicherry highest, Daman and Diu lowest. और स्टेट का अलग है, केरला हाईएस्ट, हरियाणा लोवेस्ट। और डिस्ट्रिक्ट का अलग है, मे हाईएस्ट और दमन लोवेस्ट। दोनों ही यूनियन टेरिटरी के डिस्ट्रिक्ट होते हैं और इनके नंबर हमने यहाँ पे पढ़े। और ये हाईएस्ट का 1084 है और लोवेस्ट का 877 है, अ, स्टेट के पॉइंट ऑफ व्यू में इंडिया के अंदर। Birth in India must be registered within, India के अंदर बर्थ जो है वो कितने दिन के अंदर रजिस्टर हो जाना चाहिए, ये सवाल ने पूछा है। ऑप्शन है 7 डेज, 14 डेज, 21 डेज, 1 मंथ। फटाफट से अपना जवाब लिखिए। बर्थ का रजिस्ट्रेशन कितने दिन के अंदर हो जाना चाहिए विद इन। पहले भी सवाल को हम पढ़ चुके हैं और एक बात मैं फिर से यहाँ क्लियर करना चाहूंगा, फिर आप लोग कंफ्यूज होंगे डेथ रेट रजिस्ट्रेशन और बर्थ रजिस्ट्रेशन में। डेथ रजिस्ट्रेशन जो है वो 7 दिन, डेथ का रजिस्ट्रेशन जो है वो 7 दिन और बर्थ का रजिस्ट्रेशन जो होता है वो 14 दिन के अंदर होना चाहिए, होना चाहिए। लेकिन डेथ का रजिस्ट्रेशन 7 दिन, बर्थ का रजिस्ट्रेशन 14 दिन के अंदर होना चाहिए, लेकिन दोनों ही रजिस्ट्रेशन 21 दिन के अंदर हो जाने चाहिए। तो जब भी आपको विद इन पूछ के ये ऑप्शन देवे तो करेक्ट जवाब हमेशा ही क्या बनेगा, 21 डेज, है ना। डेथ का रजिस्ट्रेशन 7 दिन, बर्थ का रजिस्ट्रेशन 14 दिन में होना चाहिए, लेकिन 21 दिन के अंदर दोनों ही हो जाने चाहिए, चाहे डेथ का पूछे चाहे बर्थ का पूछे। Must be registered within 21 days. अगर ऑप्शन में 21 है तो जवाब यही बनेगा। डिफरेंट टाइप के आप जवाब देंगे, आप रैशनल देंगे, लेकिन सही बात को याद कर दीजिएगा अगर विश्वास है कुछ भी तो। कितने दिन में हो ही जाना चाहिए तो फिर जवाब आपका क्या बनना चाहिए यहाँ पे, 21 डेज, 21 दिन, ये आपका जवाब बनना चाहिए। एग्जाम के अंदर पूछा हुआ है और सही जवाब माने हुए भी है। और डेथ और बर्थ का जो रजिस्ट्रेशन है, जो होता है, रजिस्ट्रेशन सिस्टम जो होता है, उसको टेक्निकली सीआरएस के नाम से हम जानते हैं। सीआरएस किस नाम से, सीआरएस। सीआरएस का फुल फॉर्म होता है civil registration system, civil registration रजिस्ट्रेशन सिस्टम, ये टेक्निकली टर्म है जो इन रजिस्ट्रेशन सिस्टम को कैरिड आउट करता है। और ये सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम जो होता है वो विद इन जो है 21 डेज में होना चाहिए। वैसे रजिस्ट्रेशन जो है वो 12 महीने तक कर सकते हैं, 12 महीने के अंदर अंदर कराते हैं बर्थ रजिस्ट्रेशन तो फ्री ऑफ चार्ज होता है। लेकिन अगर 12 महीने के बाद में अगर बच्चे का मतलब रजिस्ट्रेशन का टाइम तो ये है, उसमें बच्चे का नेमिंग नामकरण अगर 12 महीने के अंदर कराते हैं फ्री ऑफ चार्ज है, और 12 महीने के बाद में कराते हैं रजिस्ट्रेशन 15 साल तक तो पांच रुपए दे के फिर इसको कराया जाता है। ये रूल है सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का, तो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको अभी यहाँ पे याद रखना है 21 days. The fourth stage of the demographic cycle, demographic cycle की जो चौथी स्टेज होती है वो है कौन सी है? Declining, early expanding, high stationary और low stationary. Fourth stage demographic cycle की कौन सी है? फिर आप लोगों को डेमोग्राफिक साइकिल की स्टेज याद करवा रहा हूं। और डिक्लाइनिंग कौन सी थी? फिफ्थ थी। बहुत बढ़िया, कई सारे लोगों को अब आराम से याद हो गया कि साहब डिक्लाइनिंग तो कौन सी थी? फिफ्थ थी। अर्ली एक्सपांडिंग कौन सी थी? सेकंड थी। बहुत ही बढ़िया। हाई स्टेशनरी कौन सी थी? फर्स्ट थी। तो इसका मतलब ए बी और सी तीनों ही नहीं होगा क्योंकि हमें तो फोर्थ स्टेज का पूछा है। और डिक्लाइनिंग फिफ्थ है, अर्ली एक्सपांडिंग सेकंड है, हाई स्टेशनरी फर्स्ट थी। तो लो स्टेशनरी कौन सी बन गई? फोर्थ बन गई। लो स्टेशनरी कौन सी बन गई? फोर्थ बन गई। डिक्लाइनिंग का मतलब क्या था? क्रूड डेथ रेट जो है वो ज्यादा होती है क्रूड बर्थ रेट से, इसको हमने क्या बोला? डिक्लाइनिंग। अर्ली एक्सपांडिंग का क्या मतलब था कि क्रूड बर्थ रेट जो होती है वो तो हाई होती है और क्रूड डेथ रेट जो होती है वो स्टार्ट हो गई है डिक्लाइन होना, स्टार्ट हो गई है डिक्लाइन होना, ये अर्ली एक्सपांडिंग था। हाई स्टेशनरी की क्या था? क्रूड बर्थ रेट भी हाई होती है, क्रूड डेथ रेट भी हाई होती है, इसको हाई स्टेशनरी बोला। और लो स्टेशनरी क्या था? क्रूड बर्थ रेट भी लो होती है, क्रूड डेथ रेट भी लो होती है। और ये सारी की सारी हमारी इंडिया के लिए नहीं, क्योंकि हमारी इंडिया में तो कौन सी चल रही है? थर्ड वाली। और थर्ड वाली का क्या नाम था? लेट एक्सपांडिंग, जो इसके अंदर नहीं लिखा हुआ है, लेट एक्सपांडिंग, ये इंडिया के अंदर चलती है। और लेट एक्सपांडिंग के अंदर क्या है? क्रूड बर्थ रेट जो है वो डिक्लाइन होना स्टार्ट हो गई है और क्रूड डेथ रेट जो है वो कंटिन्यू डिक्लाइन हो रही है। ये हमारे इंडिया में चलती है लेट एक्सपांडिंग, थर्ड वाली। नेक्स्ट है census is conducted in every year in India. हर साल इंडिया में सेंसस कंडक्ट होता है कब? 25, 15, 10, 20। फटाफट से जवाब लिखिएगा। Very simple question of today session. आज के सेशन का सबसे सिंपलेस्ट क्वेश्चन यही है कि इंडिया के अंदर जो सेंसस होता है उसको कितने दिनों के अंदर सेंसस जो है, कितने साल के अंदर सेंसस को रिवाइज किया जाता है।
बहुत बढ़िया, मैक्सिमम लोगों ने बिल्कुल करेक्ट जवाब दिया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। It's 10 year, C is the correct one, बहुत ही बढ़िया। हर 10 साल के अंदर सेंसस जो है इंडिया के अंदर हर 10 साल के अंदर हम सेंसस को जो है वो कंडक्ट करते हैं। और लास्ट कब हुआ है? 2011 में। तो अगला कब होगा? 2021 के अंदर। कब आएगा? बस आने ही वाला है, है कि नहीं है? गो कोरोना गो और कम 11 कम, है कि नहीं है? पता नहीं, गो कोरोना गो हम होप है कि हो जाए, आ, लेकिन आने वाला है 2021, नॉट 11 सॉरी 2021। और हुआ कब था लास्ट? 2011 में। तो हर 10 साल के अंदर कंडक्ट होता है सेंसस इंडिया का। First census in India was done in, India में पहला सेंसस कब कैरिड आउट हुआ था? 61, 71, 81, 91। फर्स्ट सेंसस 1861, 1871, 1881, 1891। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। देखिएगा, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही बढ़िया, आप लोगों ने बिल्कुल सही लगाया है, कई सारे लोगों को बिल्कुल सही जवाब है कि फर्स्ट सेंसस जो है इंडिया का वो कब कैरिड आउट हुआ है, ये हमने यहाँ पे पूछा है और कई सारे लोगों ने बहुत अच्छे से इसका जवाब दिया है। The correct answer is, direct सवाल है 1871। क्या है करेक्ट आंसर? 1871, 1871 के अंदर। जिसकी जोड़ 8 आए वो सही आंसर है। देखिएगा 8 और 1 9 और 1 10 और 7 17, इन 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 सारे को कैलकुलेट करें तो 17 आते हैं, और 7 और 1 को ऐड करें तो कितना आता है? 8, है कि नहीं है? और 18 वाले का ही इसका आंकड़ा है, है ना? तो ये एक ट्रिक है, नॉट सो इंपॉर्टेंट, लेकिन फिर भी आपको याद रखना है कि इंडिया में फर्स्ट सेंसस कब कैरिड आउट हुआ है, तो इसका जवाब कौन से ईयर में, तो जवाब क्या रहेगा? 1871। फर्स्ट सेंसस इंडिया का किया गया था 1871 के अंदर, 1871 के अंदर। True regarding census of India के बारे में क्या बात सही है? Done by ministry of home affairs, done every 5 years, first started in 1851, done at mid year. True क्या है सेंसस के बारे में? सही बात क्या है? सत्य बात पूछिए, एक ही बात सही है और वो कौन सी है? बहुत बढ़िया, कुछ लोगों ने ठीक जवाब दिया है, बहुत बढ़िया। Done by ministry of home affairs, ये बात एकमात्र यहाँ पे सही बात है according to the census of India. हर 5 साल में नहीं करके कब करते हैं? 10 साल के अंदर। और सबसे पहला 1851 में नहीं करके कब किया गया था? 71 के अंदर। कब किया गया था? 71 के अंदर। और तो हर 10 साल में इसको कैरिड आउट करते हैं। 1871 में हुआ था और done at mid year, mid year नहीं, हर 10 साल में करते हैं। तो बी, सी और डी तो खोटे जवाब हो गए, क्योंकि 10 साल में करता है, 71 में हुआ था और मिड ईयर में नहीं करते, हर 10 साल में करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? Done by ministry of home and affairs. ये बात ट्रू है। सवाल ने ये पूछा था कि सेंसस ऑफ इंडिया के बारे में सही बात कौन सी है, A is the correct.
BIRADS, B I R A D S, BIRADS जो है उसका फुल फॉर्म क्या है? ये यहाँ पे बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है। Full form of BIRADS, breast imaging reporting and data system, best imaging reporting and data system, brain imaging reporting and data system, biopsy imaging reporting and data system. BIRADS बहुत सिंपल है और बिराड्स का फुल फॉर्म बहुत नया टर्म है हम सब के लिए, तो इसका थोड़ा फुल फॉर्म बता पाना मुश्किल है। बाकी सब सेम है, एक ऑप्शन है ब्रेस्ट, एक है बेस्ट, एक है ब्रेन, एक है बायोप्सी। तो बी का मतलब ना तो यहाँ पे बायोप्सी है, जो भी जवाब ये दे रहे हैं वो खोटा है, न यहाँ पे ब्रेन है, ये जवाब भी खोटा है, न यहाँ पे बेस्ट है, ये जवाब भी खोटा है। तो अगर आंसर डी, सी और बी नहीं है और तीनों ही खोटे हैं तो क्या बन जाएगा? ए। वेरी गुड, सभी लोग ए लिखेंगे। A is the correct one. Breast imaging reporting and data system. Breast ultrasound जो है, ब्रेस्ट का जो अल्ट्रासाउंड करते हैं उससे संबंधित ये टर्म है और इसका फुल फॉर्म होता है breast imaging reporting and data system. BIRADS इसको शॉर्ट में लिखते हैं, breast imaging reporting and data system, याद रखिएगा। यहाँ बी का मतलब ब्रेस्ट है। Census population count is in reference to, census population जो है वो किस रेफरेंस के अंदर काउंट की जाती है? सेंसस का पॉपुलेशन जो है वो किस रेफरेंस के अंदर काउंट किया जाता है, मतलब कट ऑफ पॉइंट क्या है इसका, ये इंपॉर्टेंट बात है। First March, first July, thirtieth June, first January. Census population count is in reference to, मतलब कब से हम उसको काउंट शुरू करते हैं, है ना। सेंसस का मूवमेंट कब होता है, सेंसस स्टॉप कब करते हैं और नया कब से शुरू करते हैं, है ना। तो इसका रेफरल टाइम क्या रहता है ये पूछा है। First March, first July, thirty June और first January. So the correct answer is, बहुत बढ़िया, मैक्सिमम लोगों ने सही बोला मार्च। क्लोजिंग महीना कौन सा होता है? मार्च। तो फर्स्ट मार्च जो होता है वो सेंसस स्टॉप हो जाता है, सेंसस का मूवमेंट हो जाता है। फर्स्ट मार्च का जो टाइमिंग होता है जीरो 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 जो टाइम बचता है रात को, जब हम तो सो जाते हैं उस समय ये बजता है, चारों ही जो टाइम में मिनट और ओवर्स और सेकंड सारे जीरो जीरो हो जाते हैं। ये फर्स्ट मार्च 2011 का ये जो टाइम होता है, ये टाइम रेफरल टाइम होता है और यहाँ से हम पॉपुलेशन का स्नैपशॉट लेते हैं। स्नैपशॉट यहाँ से पॉपुलेशन का लिया जाता है फर्स्ट मार्च से। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा A, first March is the reference point for the population counting. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो है वो डेमोग्राफी के बारे में हमने पढ़े थे, सारे ही क्वेश्चन रिपीटेडली एग्जाम में पूछे हुए हैं। होप सो आपको ये सारे क्वेश्चन पढ़ के मजा आया होगा, आपको बहुत सारी चीजें नई सीखने को मिली है ऐसी मैं आशा करता हूं। और इसी तरीके की नई नई चीजें सिखा के Community Health Officer Exam की तरफ हम अपने आप को कॉन्फिडेंट करेंगे। तो आप लोग बस ऐसे ही जुड़े रहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। और इसके अलावा एक काम करें, इस वीडियो और इस चैनल को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी उठाएं। देखिएगा, अगर आप वास्तव में इस कंटेंट को पसंद किया आपने और वास्तव में आपको लगता है कि ये बहुत हेल्पफुल है, तो ये हर उस इंडिविजुअल के लिए जो CHO की तैयारी कर रहा है उसके लिए हेल्पफुल है। ईमानदारी से अपने आप की ईमानदारी अपने पास में होती है, ईमानदारी से अपने आप को, अपने ईश्वर को साक्षी मानते हुए 10 से 20 लोगों तक, एक पर्सन के द्वारा 10 से 20 लोगों तक इस कंटेंट को पहुंचाने की कोशिश करें। देखिएगा इससे आप कहोगे क्या होगा, तो इससे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होएगी कि हम सारथी बन जाएंगे। और भगवान कृष्ण ने कहा था कि सारथी बने, स्वार्थी ना बने। स्वार्थी बनना बंद कीजिए, सारथी बनिए, किसी का हेल्पिंग हैंड बनिए। मदद करके ही हम जिंदगी में आगे बढ़ सकते हैं। आप मदद करके देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और लगभग 20 लोगों तक आज ये तय कर लीजिए कि इस कंटेंट को पहुंचाना है, और जहां तक आप, आपकी मैक्सिमम रीच होती है, इससे क्या होगा, कई सारे लोग जो है जिनको इस कंटेंट की जरूरत है उन तक ये कंटेंट पहुंचेगा। तो मिलते हैं दोबारा एक नए वीडियो, नए कंटेंट के साथ में, नई एनर्जी के साथ में, कुछ और नई चीजें लेके। आप लोगों का ये विश्वास, आप लोगों का ये लगातार धैर्य के साथ में जुड़े हुए रहना, इन सब के लिए आप धन्यवाद के पात्र हैं। तो thank you so much to everyone. और भगवान हम सबको एक अच्छी राह पर ले जाए और एक अच्छी जगह हमारे लिए है, वहां उस टारगेट तक हम सब पहुंचे। इसी आशीर्वाद के साथ में मिलेंगे हम दोबारा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।